धनू रासी वालों का आज का रासी फल्ले यानि की आठ अप्रेल 2020 का रासी फल्ले तो जैसी आराम दोस्तों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज के दिन आपके साथ क्या क्या घटना होगा आपके साथ क्या अच्छा होगा क्या बुरा होगा ये साड़ी बाते हम जानते हैं परन्तु सबसे पहले मैं बात करूंगा आठ अप्रेल के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है पुर्नीमा नक्षत्र है हस्त पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है बुद्ध बार आज के दिन शुर्य उदे हो रहा है छे बज के दो मिनट में और सुर्यास्त है छे बज के तैंटालिस मिनट में चंद्रोदे है शात बज के 7 मिनट पी एम में और चंद्रास्त है छे बज के 19 मिनट एम में रितू है वशंत आज का दिन काल है बारह घंटे 40 मिनट 26 सेकेंड का महिना है चैत्र आज आपके लिए शुब समय नहीं है आशुब समय शुरू होता है 11 बज के 57 मिनट से 12 बज के 48 मिनट तक राहुकाल सुरू होता है 12 बज के 20 मिनट से 1 बज के 58 मिनट तक और दिसासूल है उत्तर दिसा की और तो ये था आज का पंचांग अब बात करेंगे आपके आज के दिन के बारे में लेकिन उष्य पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दे इस वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दे और शाथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले इसके बेल आइकन को all pay on कर दे और इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का अनोखा टोटका भाग्येशाली रंग और भाग्येशाली अंक है तो आप उसे भी देखें और फॉलो करें तो सबसे पहला है आपका श्वास्त दोस्तों श्वास्त के लिहाज से आज का दिन आपके लिए शामान ने रहने वाला है आज के दिन आप वही करें जो कार्ज करके आपको सुकून मिलता हो जो काम करने के बाद आपको मानसिक सांती की प्राप्ती हो आज के दिन आप वही कर ये बेहतर रहेगा आपके लिए और आपके श्वास्त के लिए इसके बाद है आपका धन संपत्ती तो पैसों के लिहाद से आपका शमय अच्छा नहीं रहने वाल है आज के दिन अपने खर्चे पे आप कंट्रोल करें जहां आवेशिकता हो आप धन खर्च वहीं करें और फा आपके घर परिवार में किसी विक्ती का श्वास्त खराब हो जाए जिसके वजह से आपका पारिवारिक जीबन थोड़ा बहुत खराब हो जाएगा लेकिन अपने पारिवारिक जीबन को बेहतर करने का प्रयास आपको करना होगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो प्रेम शंबंध के लिहाद से आपका शमय शामान ने तौड़ पे सही है, लेकिन बहुत ज्यादा बेहतर नहीं रहने वाला है, आज के दिन अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से आप जगरा बिलकुल फिना करें, अगर आप जगरा करते हो या बहस करते हो, तो आपका प्रेम शंबंध खराब हो जाएगा, इस बात को आज के दिन आपको याद रखना होगा, इसके बाद है आपका कामकाज, तो कामकाज के लिहाद से भी आपका शमय शामान ने ही रहने वाला है, आज के दिन अपने काड़े छितर में, आप कहीं कोई लापड़वाही न करें और आज के दिन से अगर आप नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं, तो ऐसा कुछ आप बिल्कुल भी न करें, क्योंकि नए काम को शुरू करने के लिहाद से आपका समय बेहतर नहीं रहने वाला है, आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी, और शुनहरा शानदार हो जाएगा, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्डिवाद